दोस्तों आज में बात करने वाले हैं बहुत ही खुबसूरत प्लान के जैसा कि अब इस स्क्रीन पर देख रहे होंगे 25 वाई 25 हाउश प्लान है और दोस्तों यह चारो तरफ से उपन है यह मालू आप एक खेत में घर बना हुआ है 25 वाई 25 का बहुत ही बेतरीन सा प्लान मैंन है उन्हों ने इस मॉर्ण के डिपांड की उन्हें हमें से कांटेंट कीया उनके किहने पर उनकी हैं मैंने हाउस क्रेट किया है इसी मॉलड को डिसकॉस करेंगे 25 25 वी में पूरा मैं overall आपको discuss करने वाला हूँ तो बने देश उडम लगातार मैं हूँ पहुंच जागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल अगर आपने इसमाल हूस प्लान को सब्क्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें आने वाले सबी विडियो आप देख चाके हैं तो चारो तरफ मैंने रिलिंग इसलिए दिया है कि वी चारो तरफ से ओपन है यह आपका कार पार्किंग का एरिया है यह आपका में डूर है और 25 वाई 25 से हड करके दोस्तों ये stairs है मैं पहले इस प्रिंगल को remove कर देता हूँ तो दोस्तों जैसे आप ये देखे 25 वाई 25 जो area मकान ये जो stairs बनी है हलाकि ये थोड़ा अलग जगे में बनी है क्योंकि 4 तरफ open था तो 25 वाई 25 मकान लेकिन stairs जो बाहर से दी है उनकी requirement थी कि stairs के बाहर से होनी चाहिए तो आप stairs जी बाहर से दी है दोस्तों 3 फिट का जो कि आप लपाएंगे फ्रिंट टिलेवेशन की बात करें तो पूरा इसका मैं बताऊंगे यह bedroom बगएरा इसका car parking का साइड और यह आपका जो यह area दिख रहा है तो यह भी पूरा तो सबसे लेकर हम ground floor की बात करें तो यह इसका दूस्तों ground floor है इस मकान का stairs से यहां पर लगए यहां से आप ऊपर जाएंगे और यह car parking का area open है जिसमें मैंने slope दिया है और यह door है main door उसके side में दो window दिया है ventilation के लिए और यह जो आप देख रहे हैं designing यह देखिए दोस्तों जो slope type का देखा होगा आपने प्लायर रखे रहते हैं तो यह designing के purpose से काम आते हैं और यह pillars वगएरा है आपके चारो तरप क्रेड किया है यह आपका मिस्त्री बनाएगा अब हम बात करते हैं जैसे आप stairs के माद्दम्स उपर जाते तो आपको dining area बड़ा सा मिल जाता है बड़ा सा dining area मिलता है और इसके just side में देखिए एक बड़ा से window है क्योंकि इस side भी open है यह चारो तरप open इसलिए में बड़ा सा kitchen मिल जाता है इस kitchen के area के just bagel में आपको यह एक bathroom और यह आपका lid मिल जाता लेट बात यह मिल जाता पूरा area यह आपका washing area यहाँ पर है इस kitchen के माद्दम से क्योंकि दोस्तों पीछे भी open है तो kitchen से ही पीछे जाने का मैंने एक रास्ता भी 2 feet का दिया है इस kitchen से आप आ जाते है पीछे जो कि मैंने एक balcony टैप का देखी पीछे दिया है लगवक 3 feet का यह आप यहाँ पर आ जाएंगे और अपना पूरा यहाँ पर look भी जो दिया है front television वो भी आप देख पा रहे होंगे तो यह तो पूरा portion यह वाला हो गया आपका अब बात करते हैं इस बाले बड़े से bedroom के से master bedroom आप बोल सकते हैं लगवक 10-15 feet का यह bedroom है इसके लिए door मैंने यह दिया है इस bedroom में आप आ जाते हैं जिसमें मैंने दोनों तरफ से window दिया है ventilation के लिए आगे सी window दिया पूरा open यह bedroom master bedroom आपका होने वाला है यह एक बड़ा सा bedroom यह dining area यह kitchen यह लेट और बात वगयर आप 25 क्रोश 25 में देखने को मिल जाता है यह पूरा चारो तरफ से open जैसा कि मैंने आपको बता दिया देखी गया ventilation के लिए door and window वगयरा सब कुछ मैंने हाँ पर दिया है अब अगर हम बात करें इसके first floor की तो आप देख पा रहे होगी यह first floor है इसमें कुछ भी मैंने design नहीं किय चारो च्छत बना दी और चारो तरफ रेलिंग लगा दी है जो आप देख पार stairs के गर बात करें तो आप stairs देखी दोस्तों यह तो बारंदी जो आपका जो यहां से यहां साब निकल के चड़ सकते हैं directly stairs से चड़ेंगे इसके पाद आपको एक कि मिल जाता है area जहां पर आपको देखने को मिल जाता है पीछे यह पीछे का portion ने डाई से तीन फिट क्रेट किया यह विंडो वगएरा यह कार पार्किंग आपका तो यह पूरा मॉडल आपका 25 क्रॉस 25 में विद कार पार्किंग क्रेट होकर आ जाता है यह मॉडल कैसा लगा इसके करम कोस्ट की बा डाउनलूड कर सकते हैं वो दोस्तों पूरा कॉस्ट पाइंड आउट कर देता है लिंक डिस्केप्शन में या आप प्ले स्टोर पर जाकर वहां भी स्माल आउट सर्च करेंगे तो आपको एप्लिकेशन मिलेगा और आप उसे डाउनलूड कर पाते हैं उसे पूरा आपका जूरर करें को सबस्कुते हैं जासा कि आपको प्रेंट करना होता है उसके बाद ही रहें opinion है मैं जुरूब बदाए, thanks watching